Hello friends, welcome to my channel. आज इस वीडियो में मैं Faces Canada Foundation और Maybelline Fit Me foundation दोनों का फुल रिव्यू देने वाली हूँ और इन दोनों फाउंडेशन में क्या डिफरेंस है और इन दोनों फाउंडेशन से रिलेटेड आपके जितने भी डाउट हैं आज इस वीडियो में क्लियर होने वाले हैं। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये Maybelline Fit Me matte plus poreless foundation है। इसका शेड है वन वन फाइव Ivory और ये एटीन एम एल ट्यूब आपको टू हंड्रेड ट्वेंटी वन रुपीज़ में ऑनलाइन ईजिली मिल जाएगा। नेक्स्ट ये है Faces Canada all day hydra matte foundation. इसका शेड है रोज़ आइवरी जीरो डबल वन और ये फिफ्टीन एम एल ट्यूब आपको टू हंड्रेड नाइन्टी टू रुपीज़ में मिलता है। Maybelline Fit Me foundation ये एस पी एफ ट्वेंटी टू के साथ मिलता है। इसकी खास बात ये है कि इसमें बिल्कुल आपकी स्किन टोन के अकॉर्डिंग शेड मिल जाता है। इसका light weight formula dark spots और पोर्स को पूरी तरह से ब्लर कर देता है। ये मेरा ऑल टाइम फेवरेट फाउंडेशन है क्योंकि इसको लगाने के बाद ये बिल्कुल फ्लॉलेस मैट फिनिश देता है। नेक्स्ट ये Faces Canada Foundation है। इसमें फाउंडेशन, मॉइस्चराइज़र, सनस्क्रीन तीनों है। ये एस पी एफ थर्टी के साथ मिलता है। इसका लिक्विडी टेक्सचर स्किन में ईजिली ब्लेंड हो जाता है और मीडियम कवरेज देता है। आप देख सकते हैं डिफरेंस, मैंने दोनों फाउंडेशन को लगाया है। मेबेलिन फाउंडेशन फुल कवरेज देता है, पर इसको लगाने से पहले आपको स्किन को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना पड़ता है। लेकिन Faces Canada में मॉइस्चराइज़र सनस्क्रीन दोनों होता है, इसलिए इसे आप डायरेक्टली लगा सकते हैं, पर ये मीडियम कवरेज देता है। ये फाउंडेशन डेली वेयर के लिए बेस्ट है। इसको लगाने से पहले आपको स्किन पर कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये फेस को मॉइस्चराइज़ करता है, साथ ही फ्लॉलेस इफेक्ट देता है। लेकिन अगर आपको अपने डार्क स्पॉट्स को हाइड करना है तो आप मेबेलिन फाउंडेशन यूज़ करिए। दोनों ही फाउंडेशन बेस्ट है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए और इसी तरह की छोटी-छोटी मगर यूज़फुल वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Bye bye.